नमस्कार, VKB news के hindi bulletin में मैं ऐश्वर्या शिंदे आप सभी का स्वागत करती हूं। आइए नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर।
नागपुर में स्थानीय माल की कम आवक से सब्जियां महंगी, मसालों के दाम में भी बढ़त। नागपुर का लक्ष्मीनगर जोन बना समस्याओं का अड्डा, सीमेंट सड़कों के आधे निर्माण से नागरिकों को हो रही है परेशानी। और नागपुर से तेरह और चौदह साल की दो लड़कियों का अपहरण, पुलिस ने आरोपी महिला को किया गिरफ्तार।
अब खबरें विस्तार से। स्थानीय माल की आवक में देरी और बहुत खराब स्थिति में सब्जियों की आवक के कारण सब्जियों के दाम बढ़ गए हैं। इसका प्रभाव आम नागरिक को झेलना पड़ रहा है। नतीजतन गणेशोत्सव और ज्येष्ठ गौरी के दौरान उपभोक्ताओं को सब्जियों, मसालों, फूलों की कीमतों में एक निश्चित वृद्धि का सामना करना पड़ेगा।
पिछले कुछ महीनों से सब्जियों की आवक कम है, इसीलिए कीमतों में बढ़ोतरी देखी जा रही है। फिलहाल गणेशोत्सव और ज्येष्ठ गौरी की वजह से खुदरा बाजार में सब्जियों के दाम बढ़ेंगे। ये स्थिति अगले दस दिनों तक बनी रहेगी। सब्जियों की तरह मसाले भी महंगे हैं। खासतौर पर हींग की कीमत में काफी इजाफा हुआ है। हींग भारत में अफगानिस्तान, ईरान, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान से आयात किया जाता है। इसी तरह धनिया का रेट भी बढ़ा है। इसके अलावा दूध, बासमती चावल, ब्रेड आदि के दाम भी बढ़े हैं। इन सब का असर त्योहारी सीजन में महंगाई के रूप में देखने को मिलेगा।
राज्य में दोपहिया वाहन चोरी की संख्या में इजाफा हुआ है और मुंबई के बाद सबसे ज्यादा दोपहिया चोरी के मामले नागपुर शहर से सामने आए हैं, जबकि तीसरे स्थान पर पुणे शहर है। औसतन चौंतीस फीसदी चोरी की बाइक ही बरामद हुई है। बताया गया है कि नागपुर से पाँच साल में सात हजार आठ सौ दोपहिया वाहन चोरी हुई है।
सूत्रों के मुताबिक प्रदेश के प्रमुख शहरों में दो पहिया चोरी करने वाले गिरोह सक्रिय हो गए हैं। शहर के एक बाइक चोरी हो जाने के बाद देहात में बाइक को काफी कम कीमत पर बेचा जाता है, इसलिए दोपहिया वाहनों की चोरी का जल्द पता नहीं चलता। दोपहिया वाहन को एक बिचौलिए के माध्यम से बेचा जाता है। विक्रेताओं को बताता है कि दोपहिया वाहन के दस्तावेज खो गए हैं। दोपहिया वाहनों को ग्रामीण क्षेत्रों से शहरों तक नहीं ले जाया जाता है। इससे चोरी की बाइक बरामद होने की संभावना कम हो जाती है। साथ ही ग्रामीण क्षेत्रों में पुलिस दोपहिया वाहन के कागजात या बीमा की जांच नहीं करती है, इसलिए दोपहिया वाहन चोर खुले में है। इसलिए दोपहिया चोरों का गिरोह जाल बिछाकर बड़े शहरों से वाहन चोरी करता है।
मध्य प्रदेश, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, कर्नाटक, छत्तीसगढ़ में वाहन चोरी करने के लिए गिरोह सक्रिय है। महाराष्ट्र पुलिस अब तक कई गिरोहों को गिरफ्तार कर उनकी बाइकें जब्त कर चुकी है, लेकिन जमानत पर रिहा होने के बाद ये गिरोह फिर से चोरी करने को तैयार है। रात में बाइक चोरी करने के बाद इस गिरोह ने बारह घंटे के अंदर बाइक को राज्य से बाहर ले जाने की आदत डाल ली है। विदेश चली गई बाइक को बरामद करना लगभग असंभव ही हो जाता है।
नागपुर शहर में पर्यावरण के अनुकूल गणेशोत्सव मनाने के लिए मूर्तियों के प्रति सख्त रुख अपनाते हुए पूरे शहर में गणेश प्रतिमाओं का निरीक्षण किया गया, जिसके लिए उपद्रव जांच दल टीम का गठन किया गया था। इसके तहत आशीनगर जोन में उपद्रव जांच दल की टीम द्वारा कार्रवाई की गई। टीम ने हर दुकान में जाकर सभी मूर्तियों का बारीकी से निरीक्षण किया और कार्रवाई भी की। नागपुर में शिक्षित, मध्यम और उच्च मध्यम वर्ग की आबादी वाले लक्ष्मीनगर जोन में समस्याएं बढ़ती जा रही है। हाल ही में प्राप्त एक सौ इक्यासी शिकायतों में से अट्ठावन शिकायतें सीवेज, पेयजल, स्वच्छता और स्ट्रीट लाइट से संबंधित है। जैसे जैसे शहर स्मार्ट सिटी की ओर बढ़ता जा रहा है, वैसे ही नागरिक समस्याओं का पैमाना भी बढ़ता ही जा रहा है। वहीं प्रशासन ने भी इसकी अनदेखी की है। आज नागपुर के सदर इलाके में लाइफ इंश्योरेंस एजेंट्स एसोसिएशन की ओर से राष्ट्रव्यापी असहयोग आंदोलन किया गया है। इस आंदोलन में बड़ी संख्या में इंश्योरेंस एजेंट्स उपस्थित थे, जिनके द्वारा जोरदार नारेबाजी की गई। आज एल I C का स्थापना दिन है। इस अवसर पर शाखा नौ के इंश्योरेंस एजेंट्स द्वारा राष्ट्रव्यापी असहयोग आंदोलन के तहत कई मांगे रखी गई है। इस विषय में उन्होंने अपनी शाखाओं को ज्ञापन भी दिया और जल्द से जल्द मांगों को पूरा करने का निवेदन भी किया।
Policy holder bonus. आज हम यहाँ इकट्ठा हुए हैं अखिल भारतीय हमारी एजेंट फेडरेशन के कॉल पर। पॉलिसी होल्डर के फेवर में क्या होने चाहिए, एजेंट के फेवर में क्या होने चाहिए, ये आज का दिन जो है एल I C का स्थापना दिवस है और दुर्भाग्यवश हमें इसी दिन आगे आना पड़ रहा है। हमारी मांगे जो है वो हमने ज्ञापन दे दिया है हमारे शाखाओं को, डिवीज़न ऑफिस को, सेंट्रल ऑफिस तक के।
और कब तक चलेगा ये मोर्चा?
ये मोर्चा आज से हमने शुरू किया है और तीस नवंबर तक का कॉल दिया है।
कहाँ कहाँ चालू है मोर्चा?
ये पूरे अखिल भारत में शुरू है। पाँच पाँच तारीख को हमारा पूरा प्रीमियम प्रीमियम लेना वगैरह सब बंद रहेगा, कोई भी काम नहीं होगा एल I C की शाखा में।
ये देशव्यापी आंदोलन शुरू हुआ है। आज हमारे तेरह लाख एजेंट कार्य कर रहे हैं। हम लोग कई समस्याओं से जूझ रहे हैं। समस्याओं को दूर करने के लिए यह देशव्यापी लगभग दो हज़ार अड़तालीस ब्रांच में और पंद्रह सौ पचास सी एल I branch में, सैटेलाइट ब्रांच में यह आंदोलन किया जा रहा है। ये हमारे एजेंटों के हित के लिए हम लोग इसको कार्य कर रहे हैं। आज मैं नागपुर से कैरियर एजेंट ब्रांच से सभी एजेंट भाइयों को, देश के सारे एजेंट भाइयों को मैं आह्वान करता हूं कि आप अपने परिवार के लिए, अपने बच्चों के लिए, आने वाले समस्याओं से लड़ने के लिए हमारा एक ही उद्देश्य है कि अगर बोनस पॉलिसी होल्डर का बोनस बढ़ेगा और हम लोग बोनस बढ़ने के बाद में ज़्यादा से ज़्यादा फायदा पॉलिसी होल्डर को दिलाएंगे तो हम लोगों का बिजनेस बढ़ेगा। आज छियासठ साल से एल I C के हम पिल्लर बने हुए हैं। आज हमारे नींव पर ये एल I C चल रही है, लेकिन आज एल I C management हमारे एजेंटों की कई भावनाओं को समझने से दुर्लक्ष्य करती है। इस दुर्लक्ष्य को हम लोग करने के लिए, हमारी बातों को रखने के लिए यह आंदोलन आज एल I C के जन्म दिवस पर ही हम लोगों ने आयोजित किया है और आने वाले समय में एक सितंबर से तीस नवंबर तक यह आंदोलन चलता रहेगा। यह आंदोलन शांतिप्रिय है, यह आंदोलन हमारे मैनेजमेंट के साथ में है और मुझे आशा है कि आने वाले समय में जल्द ही जॉइंट एक्शन कमेटी के हमारे चेयरमैन साहब बुलाएंगे और इस पे जल्द से जल्द डिस्कस करेंगे। धन्यवाद।
खबरों के सिलसिले में वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का। मिलते हैं ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree or diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, three sixty-five Gandhinagar, L A D College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
बॉस ने मीटिंग बुलाई।
बाहर बाहर उठो बैठो।
तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है। बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। कॉल और विजिट करें W W W dot piles fistula cure dot com.
Nagpur is famous for संतरे, टाइगर, जीरो माइल और साउजी खाना। और साउजी खाने को उसका असली स्वाद देते हैं साउजी मसाले, जिससे बनता है ऑथेंटिक साउजी खाना। मसालों में मसाले अहिरकर ग्रुप के साउजी मसाले।
ब्रेक के बाद आप सबका फिर से स्वागत है। भले ही एम के सी एल को राष्ट्रसंत तुकड़ोजी महाराज नागपुर विश्वविद्यालय से निष्कासित कर दिया गया हो, लेकिन ये देखा जा रहा है कि उन्होंने जो गड़बड़ी की है उसका खामियाजा छात्रों को भुगतना पड़ रहा है। विश्वविद्यालय द्वारा हाल ही में घोषित बी ए प्रथम सेमेस्टर परीक्षा के परिणाम में कई छात्र पेपर देने के बावजूद उन्हें अनुपस्थित दिखाया गया है। इससे छात्रों का साल बर्बाद होने की संभावना है।
एम के सी एल द्वारा शीतकालीन दो हज़ार इक्कीस सत्र के लिए फरवरी में परीक्षा आयोजित की गई थी। फिर विश्वविद्यालय ने छह महीने की देरी के बाद शनिवार रात को बी ए प्रथम सेमेस्टर के परिणाम घोषित किए। इस परिणाम में छात्रों को अनुपस्थित दिखाया गया है। इस बारे में पूछे जाने पर भले ही उन्होंने सभी पेपर दे दिए हो, लेकिन उनमें से कुछ को फेल और कुछ को दो विषयों में अनुपस्थित घोषित कर दिया है। सोमवार को मंगलवार को छात्रों ने परीक्षा हॉल के कई चक्कर लगाए, हालांकि इसका कोई फायदा नहीं हुआ है। इसी बीच कंपनी को विश्वविद्यालय से निष्कासित कर दिया गया है, तो क्या इन छात्रों को न्याय मिलेगा? ऐसा सवाल अब खड़ा हो गया है।
सक्करदरा पुलिस थाना अंतर्गत नागपुर के बड़ा ताजबाग इलाके से एक महिला ने तेरह और चौदह साल की दो लड़कियों का अपहरण कर लिया था। इस घटना के सामने आने के बाद पुलिस ने जांच शुरू कर दी थी। इस मामले में सक्करदरा पुलिस ने आरोपी सरगम खान को हिरासत में लेकर उसके खिलाफ अपहरण का मामला दर्ज कर लिया है।
कामठी और उत्तर प्रदेश की दो लड़कियां उर्स के लिए अपने रिश्तेदारों के साथ बड़े ताजबाग में आई थी। बड़ा ताजबाग इलाके में श्रद्धालुओं के ठहरने के लिए मंडप बनाया गया था। उनतीस अगस्त को दो लड़कियां लापता हो गई। उनके परिजनों ने तलाशी ली, लेकिन दोनों नहीं मिली। लड़कियों के परिजनों ने सक्करदरा पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। पुलिस द्वारा अपहरण का मामला दर्ज कर तलाश शुरू करने के बाद नागपुर में चौदह साल की बच्ची मिली। पुलिस ने सरगम के मोबाइल की लोकेशन चेक की तो वो रायपुर में था। नागपुर पुलिस ने स्थानीय पुलिस की मदद से बुधवार को रायपुर से एक और लापता लड़की को हिरासत में लिया है।
ताजुद्दीन बाबांचा शंभरवा उरूस असल्यामुळे पूर्ण भारतभरातून ताजबाग परिसरात मोठ्या संख्येने भाविक येत आहेत. त्याच्यापैकीच एक कुटुंब कामठी येथून आलेले होते. त्यांची ला तेरा वर्षाची मुलगी सोबत होती. एकोणतीस तारखेला रात्री नऊ साडेनऊ वाजताच्या सुमारास ती त्यांच्या घरच्या लोकांसोबत ती त्यावेळेपर्यंत होती, नंतर दिसून आली नाही. त्यांनी रात्री इतरत्र शोधाशोध केले पण मिळाली नाही. इकडं कोणीतरी जवळपास असेल इतर नातेवाईकांच्या सोबत असं म्हणून त्यांनी पोलीस स्टेशनला या बाबतीत काही रिपोर्टिंग केली नाही. दुसऱ्या दिवशी तीस तारखेला आम्हाला दुपारी त्यांनी पोलीस स्टेशनला येऊन सांगितले की आमची मुलगी हरवलेली आहे. तर अठरा वर्षाच्या खाली जर मुलगी किंवा बालक लहान हरवलेला असेल तर आम्ही तीनशे त्रेसष्ट प्रमाणे गुन्हा नोंद करतो. त्याप्रमाणे त्यांना एका महिलेचा संशय आला. एक ओरिसातील महिला त्यांच्या चार पाच दिवसापासून संपर्कात होती, तिथेच तिच्यावर ती पण दिसून येत नव्हती, त्यामुळे तिच्या संप त्यांना संशय आला. परंतु त्या महिलेचा फोन नंबर त्यांच्याकडे होता. त्या फोन नंबरला आम्ही ताबडतोब गुन्हा नोंद करत आणि ट्रेसिंगवर ठेवला नंबर, तर तो रायपूरच्या आसपास त्याचं लोकेशन दिसलं. ताबडतोब आम्ही रायपूर crime ब्रँच रेल्वेची त्यांच्याशी संपर्क साधला. रायपूर कंट्रोल रूम, त्याच्यानंतर रेल्वेच्या संबंधित पुढच्या सर्व कंट्रोल रूमशी ताबडतोब कॉन्टॅक्ट करून त्या मुलींचं त्या महिलेचं लोकेशन आम्ही मोबाईलचं त्यांना शेअर केलं आणि मोठ्या प्रमाणावर सूत्र फिरवून ताबडतोब त्या महिलेला आणि तिच्यासोबत या मुलीला आम्ही त्यांच्या मदतीने छत्तीसगड आणि मध्य प्रदेशच्या रेल्वेच्या crime ब्रँचच्या मदतीने ताब्यात घेतलं. ताब्यात घेतल्यानंतर त्याच वेळेस आमची त्याच ब बरोबरीने टीम तिथे रवाना केली आणि टीमने त्या लहान मुलीला आणि तिच्यासोबत त्या महिलेला ताब्यात घेऊन पोलीस स्टेशनला आणलं. या बाबतीत मुलगी सांगते आहे की ही महिला माझ्याशी चार वर्षापासून परिचित आहे, माझी मैत्रीण आहे. ती महिला पण सांगत आहे की या मी पण कामठीला पूर्वी राहत होते, आमच्या म्हणजे चांगली ओळख आहे आणि आईवडील मुलीला लहान मुलीला त्रास देतात म्हणून मी विचारला असता माझ्याबरोबर यायला तयार झाली, म्हणून मी तिला घेऊन गेली, अशा प्रकारची ती कहाणी सांगत आहे. पण तरीसुद्धा आम्ही या गुन्ह्याचा सखोल आणि व्यवस्थित मुळापर्यंत तपास करावा या हेतूने याच्यात सेक्शन वाढ करून पुढे अधिक तपास करत आहोत.
कृषि मंत्री अब्दुल सत्तार मेलघाट का दौरा करने पहुंचे हैं। मंत्री सत्तार मेरा एक दिन मेरे बलिराजा के लिए इस पहल के माध्यम से किसानों की समस्याओं को जान रहे हैं। हालांकि इस दौरे के दौरान एक युवा किसान की आत्महत्या करने की घटना सामने आई है।
इस संबंध में प्राप्त प्रारंभिक जानकारी ये है कि धारानी तालुका के लाकुट गांव में भारी बारिश से नुकसान के कारण इस छब्बीस वर्षीय युवा किसान ने आत्महत्या कर ली। आत्महत्या करने वाले किसान का नाम अनिल सूरजलाल ठाकरे है, जो कि लाकुट गांव का रहने वाला है। इस वर्ष कोरोना के दो वर्ष बाद बहुत उत्साह के साथ गणेशोत्सव मनाया जा रहा है। इन दस दिनों में गणेशोत्सव मनाने के लिए अपने पैतृक गांव जाने वालों की संख्या अधिक होती है, इसलिए पुणे, मुंबई जाने वाली और नागपुर लौटने वाली ट्रेनें फिलहाल फुल है और सभी ट्रेनों में वेटिंग है।
विदर्भ के नागरिक रोजगार के लिए बड़ी संख्या में पुणे, मुंबई और पश्चिमी महाराष्ट्र में रह रहे हैं। इस साल जहां हर जगह गणेशोत्सव मनाया जा रहा है, वहीं बड़ी संख्या में लोग अपने पैतृक गांव लौट जाते हैं और इस त्योहार को मनाने के लिए अपने रिश्तेदारों के पास जाते हैं। इसी तरह पुणे में दगड़ूशेठ हलवाई के गणेश और मुंबई में लालबाग के राजा सहित अन्य सम्मानित गणेश है। इसलिए यहाँ गणेशोत्सव देखने जाने वालों की संख्या बहुत अधिक है। इसलिए इस गणेशोत्सव के दस दिनों के दौरान पुणे मुंबई की ट्रेनें खचाखच भरी रहती है। लगभग सभी ट्रेनों में प्रतीक्षारत होने के कारण यात्रियों को रेलवे के अलावा अन्य साधनों पर विचार करना पड़ रहा है। ट्रेन में वेटिंग के चलते कई यात्री ट्रैवल्स को तरजीह दे रहे हैं। ऐसे में ये ट्रैवल ऑपरेटर्स के लिए उम्मीद की किरण है। इसलिए त्योहार के दिनों को देखते हुए वाहन चालकों ने भी अपने किराए में इजाफा कर दिया है। ऐसे में लंबी दूरी के यात्रियों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। एक और जहां यात्रा का किराया अधिक होता है, इसलिए आम यात्री रेलवे को तरजीह देता है। हालांकि इंतजार के चलते पुरुषों को जनरल कंपार्टमेंट पर निर्भर रहना पड़ता है।
एन सी पी के इच्छुक उम्मीदवार के लिए नागपुर नगर निगम चुनाव लड़ने के लिए पाँच सौ सदस्यों को पंजीकृत करना अनिवार्य कर दिया गया है। इसलिए सही समय पर पार्टी से नामांकन चाहने वालों के लिए बड़ी समस्या खड़ी हो गई है।
एन सी पी के प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल ने मंगलवार को नागपुर में पार्टी के कार्यकारिणी पदाधिकारियों की बैठक की। इस समय उन्होंने क्षेत्रीय समिति और नगर कार्यकारिणी में पदाधिकारियों का क्लास लिया। केवल पद लेने के लिए पार्टी नहीं बढ़ेगी, सभी को सक्रिय रूप से योगदान देना था। उन्होंने कहा कि इसके लिए सक्रिय सदस्यों का पंजीकरण करना आवश्यक है। जयंत पाटिल अमरावती, वर्धा, गढ़चिरौली और अन्य जिलों का दौरा कर नागपुर आए थे। इस अवसर पर उन्होंने पदाधिकारियों को एक हज़ार सक्रिय सदस्यों और अभ्यर्थियों को पाँच सौ के पंजीकरण का लक्ष्य दिया है।
तो VKB news के hindi bulletin में अब बस इतना ही। फिर मिलेंगे कुछ अन्य खबरों के साथ। तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।